आज मैं आप सभी को Bachbaras ki kahani सुना रही हूँ। एक ब्राह्मण था, उसके सात बेटे व एक बेटी थी। उसके छह पोते थे। सातवें बच्चे के बच्चा होने वाला था। उसकी बहू जाया में पीहर गई। ब्राह्मण के घर के पास एक तालाब था। वह खूब वर्षा होने पर भी पूरा नहीं भरता था, हमेशा खाली रहता था। ब्राह्मण ने विद्वान से तालाब नहीं भरने का कारण पूछा। पंडितों ने सोच समझकर कारण पता लगाया और कहा कि यह तालाब बलि मांगता है। ब्राह्मण ने मन में सोचा, मेरे छह पोते हैं, सातवां होने वाला है, एक पोते की बलि देने से वह तालाब भर जाएगा और गांव में भी खुशहाली हो जाएगी। यह मन में विचार कर छठे पोते को तालाब में जाकर बैठा दिया और पास में चूरमा और पानी का लोटा भरकर रख दिया और पूरे शरीर पर माटी डालकर गाड़ दिया। वर्षा आई और भगवान की कृपा से तालाब पूरा भर गया। ब्राह्मण व ब्राह्मणी ने तालाब पर पूजा की और बोली कि उस दिन बछबारस थी जो सो गाय बछड़ी की पूजा की और बोली, आगे आओ मारा हंसराज, आओ मारा बच्छराज, यह चूरमा लड्डू खाओ। यह सुनते ही तालाब में से जिस पोते को तालाब में गाड़ा था वह एकदम जीवित होकर बाहर आ गया। उसके कपड़े गीले थे। बच्चे की माँ ने पूछा, कपड़े गीले क्यों हैं? तो उसने सारी बात अपनी माँ को बताई। इधर सुना कि छोटी बहू अपने पीहर से आ रही है तो ब्राह्मण ब्राह्मणी ने सोचा कि गांव वाले ये सारी बात बहू को बता देंगे, सो उनको चिंता होगी। वे जल्दी से घर पहुंचे तो घर पहुंचे तो दोनों बच्चे अपनी माँ के साथ अंदर आए। सास ससुर ने बहू से बच्चे की बलि देने के लिए माफ़ी मांगी, कहा कि गौ माता के सत्य का पार नहीं। जैसे गौ माता की बछबारस को पूजा करने से बच्चे को जीवित किया तथा तुष्टमान हुई, वैसे ही जो बछबारस के दिन गौ माता की पूजा करेगा उस पर तुष्टमान होगी। हे गौ माता, जैसे आप उस पर तुष्टमान हुई ब्राह्मण पर ब्राह्मणी पर, वैसे ही आप सभी पर तुष्टमान रहे। और यह व्रत बच्चे जिनके लड़के होते हैं वो औरतें व्रत करती है, गाय माता की पूजा करती है, और जिनकी लड़कियां हैं वो भी करें। तो देखिए, Bachbaras ki kahani पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी और कहानियों के साथ। Thank you.